क्या आप varicocele के साथ atrophy से घबरा रहे हैं क्या, या फिर आपको ये लग रहा है कि मैं इनफर्टाइल बनता जा रहा हूँ? अगर आपके अंदर ऐसे डाउट्स चल रहे हैं तो आज ये वीडियो आपके लिए ही बना रहा हूँ। इसमें सिर्फ और सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप इससे कैसे बच सकते हैं और कैसे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं बिना किसी मेडिकेशन के, बिना किसी अलग से कुछ सेटअप करके। देखो, सिंपल सी बात समझना, varicocele बेसिकली कर क्या रही है, क्योंकि मैं अपने हर टाइम यही बताता हूं आपको कि varicocele किस किस जगह पे आपको अटैक कर सकती है। आपने उस अटैक वाली जगहों को क्या करना है, रोकने की कोशिश करनी है। समझ लो कि आप बहुत डिफेंसिव प्ले कर रहे हो और डिफेंसिव प्ले करते करते आपने किस तरीके से उसको डिफेंस प्ले करना है वो तरीके मैं आज आपको बता रहा हूँ। सबसे पहली बात समझो कि आपके टेस्टिस हैंग करते हैं varicocele में, ठीक है। और दूसरा, आपको वहां पर डर है कि atrophy हो जाएगी। और तीसरा, आपको लग रहा है कि इनफर्टाइल हो रहा है। चौथा, आप पेन से कभी कभी फाइट कर रहे हो। फिफ्थ, आपको कभी कभी ऐसा लगता है कि वहां पर टेस्टिस एक छोटा एक बड़ा हो रहा है। सिंपल है, कॉमन है ये कि varicocele का पेशेंट अगर हमसे बात करते हैं तो वो ये वाली चीजें बताता ही बताता है। तो सिंपली आज मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं कि varicocele जो है वो बेसिकली आपको टेस्टिस के टूवर्ड्स ब्लड जाने के बाद की प्रॉब्लम है। समझना, टेस्टिस में जो ब्लड का फ्लो है वो आर्टरीज भेजती हैं, वेन्स नहीं भेजती। पहली बात, वेन्स जो हैं वो बेसिकली आपका कैरियर की तरह काम करती है जिसको हम ब्लड को टूवर्ड्स हार्ट भेज सके, ठीक है। आप समझना कैसे काम चल रहा है। एक तरफ से ब्लड का फ्लो आ रहा है, आपके बीच में टेस्टीज हैं, जो टेस्टीज उससे कंज्यूम करेंगे न्यूट्रिशन और वो आपको देंगे, कुछ ना कुछ बना कर देंगे, जैसे कि स्पर्म बना कर देंगे, ठीक है। अब वहां से जाने वाला जो ब्लड है वो कैरी करके वेन्स लेके जा रही है। आपको varicocele वेन्स में है, आर्टरीज में नहीं है, ठीक है। अब आर्टरीज जो हैं वो अपने ब्लड के फ्लो को प्रॉपर भेज पा रही है और वो ऑक्सीडाइज ब्लड भेज रही है जिसमें न्यूट्रिशंस हैं, जिसमें आपका ऑक्सीजन है, सब कुछ उसी में भेज रही है। अब वेन्स क्या है, वो डीऑक्सीडाइज ब्लड लेके जा रही है। अब डीऑक्सीडाइज मतलब कि कि टेस्टिस ने उससे ऑक्सीजन और सारी चीजें कंज्यूम कर ली, अब वो खून जो है वो बिना न्यूट्रिशन के और बिना किसी ऑक्सीजन के वो कैरी करके लेकर जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि varicocele में आपके टेस्टिस की टूवर्ड्स ना जाते हुए, उससे फार जाते हुए आपका ब्लड का फ्लो टूवर्ड्स घूम जाता है आपके टेस्टिस की तरफ। समझ में आ गया? नहीं आया तो फिर से समझाता हूँ। आपका ब्लड का फ्लो टूवर्ड्स वेन्स जा रहा था, बट बीच में कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से वो दोबारा से घूम के आपके टेस्टिस की तरफ आना चालू हो गया।
ठीक है। अब टेस्टिस को क्या हुआ, टेस्टिस को हुआ प्रॉब्लम, उसको समझ ही नहीं आ रहा कि खून कहाँ से लूँ मैं भाई, न्यूट्रिशन कहाँ से लूँ मैं। तो अब क्या हुआ कि उसने को वहां पर केओस मच गया टेस्टिस के पास, जिसकी वजह से उसको प्रॉब्लम हो रही है। अब क्या हो रहा है कि फ्रेश ब्लड जो आना चाहिए था, फ्रेश ब्लड तो अपना भेज रहा था, बट अब क्या हुआ कि टूवर्ड्स टेस्टिस में वो पुराना खून वापस आकर ना चालू हो गया। अब उस जगह पे वो डीऑक्सीडाइज ब्लड जो है वो अपनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन ले लेता है। मान लो कि आप एक बेंच है, वहां पर तीन बच्चे बैठे हैं, ठीक है, बट वहां पर सिटिंग जो है वो दो बच्चों की है, समझ में आ रही है। अब क्या हुआ, आपके उसमें एक बहुत ब्रिलियंट बच्चा है और एक आपका बहुत शैतान बच्चा है, ठीक है, एक ही डेस्क पे। अब क्या हुआ कि शैतान वाला डेस्क क्या करता है, बच्चा क्या करता है, अपने किसी यार दोस्त को बुला लेता है, शैतान है वो भी, ठीक है। अब वो कहता है कि तू मेरे साथ आके बैठ जा। अब क्या हुआ कि वो दोनों आकर साथ बैठ गए एक ही डेस्क पे, जहां पर दो बच्चे बैठ सकते थे, वहां पर जो ब्रिलियंट बच्चा था, जो सीधा सा बच्चा, बढ़िया सा बच्चा था, अब उसको जगह नहीं मिलती। तो वो क्या करेगा, वो वहां पर क्या करेगा, कुछ नहीं करेगा, क्या पता अपने स्पेस को थोड़ा सा कम कर दे, या फिर वो वहां से निकल जाए, या वहां से वो गिर जाए, यही होगा ना। सेम यही चीज समझो कि आपके टेस्टिस के साथ हो रही है कि वहां पर जो खराब खून था वो वापस अपने दोस्त यार को बुलाकर आपके टूवर्ड टेस्टिस पे भेजना चालू कर देता है, जहां पर स्पेस उसको कम मिलता है, जिसकी वजह से ब्रिलियंट बच्चा अपना ढंग से काम नहीं कर पा रहा, ढंग से पढ़ नहीं पा रहा, और सेम शैतान बच्चे वहां पर घूमते रहते हैं। तो ये वाली दिक्कत आपको आपके टेस्टिस में देखने को मिल जाती है। अब जब ये दिक्कत देखने को मिलती है तो यहाँ पर बेसिकली आपके रिफ्लक्सेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से बार बार वो बच्चा घूम घूम के आपके उसी जगह पे आ रहा है, उसी डेस्क पे आ रहा है। अब मैं अगर यहाँ पर ठीक करना है तो किस चीज़ को ठीक करूंगा कि क्या पता मैं उस बच्चे को, शैतान बच्चे को सिखा दूं कि भैया तूने को अपने दोस्त को नहीं बुलाना, पहला, या दूसरा कि अगर तू यहाँ पर ज़्यादा शैतानी करेगा तो मैं तेरे को क्या करूँगा, पनिश करूँगा, ठीक है। या फिर मैं सिर्फ और सिर्फ उस क्लास में सिर्फ उन दो बच्चों को ही बिठाऊं और बाकी सबको निकाल दूं, ठीक है। अब हम वही स्ट्रैटेजी करते हैं जहां पर हम कोशिश करते हैं कि हम उस फ्लो को मेंटेन रखें, उस डेस्क पे और बच्चों को आने से रोक सके। तो अभी क्या करेंगे, हम एक्सरसाइज परफॉर्म करेंगे। hanging इशू था ना आपको, hanging इशू भी इसी से सॉर्टेड हो जाएगा आपका एक्सरसाइज से। हम क्या करेंगे, अच्छे खून की संख्या को ज़्यादा बढ़ा देंगे, या समझ लो कि अच्छे बच्चों की संख्या उस क्लास में ज़्यादा बढ़ा देंगे, जिसकी वजह से शैतान बच्चा जो है वो न्यूट्रलाइज हो जाए। अब क्या किया हमने कि यहाँ पर एक्सरसाइज करके हमने शैतान बच्चा जो था उसको न्यूट्रलाइज कर दिया। वहाँ पर हम अच्छे से अच्छा खून वहाँ पर भेजे जा रहे हैं टूवर्ड्स टेस्टिस, जिसकी वजह से वो अपने न्यूट्रिशन भी गैदर कर पाए, अपनी लर्निंग भी कर पाए और आपको रिवर्ट बैक भी कर पाए और शैतान बच्चे की जो पॉपुलेशन है उसको कम कर पाए टू इन टेस्टिस। ठीक है, तो हमने क्या किया यहाँ पर, हमने इस टेस्टिस को हमने hanging होने से या लटकने की वजह से रोकने के लिए हमने एक्सरसाइज परफॉर्म करी। हमने अच्छे से अच्छा खून टूवर्ड्स हमने टेस्टिकल्स को भेजना चालू किया, जिसकी वजह से हमारा टेस्टिस की फंक्शनिंग भी बराबर हो गई और साइड बाय साइड वहाँ की कैपेबिलिटीज़ भी बढ़ गई, जिससे हम इनफर्टाइल होने से भी रुक सकते हैं। तो एक्सरसाइज आपकी स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ, कुछ एक्सरसाइज है, रिलैक्सिंग एक्सरसाइज हैं, आपको करने में भी मज़ा आएगा और साइड बाय साइड आप इसको कहीं पे भी परफॉर्म कर सकते हो, कहीं पर भी बैठ के। तो ये देखो आपकी स्क्रीन पे, जिसमें बटरफ्लाई है, कीगल एक्सरसाइजेज है और साइड बाय साइड आपकी लेग रेस वाली एक्सरसाइजेज है, खुद देख लो। अब ये एक्सरसाइज आपके टूवर्ड्स टेस्टिस अच्छे खून का फ्लो मेंटेन रखेगी, बढ़िया से रखेगी। अब यही एक्सरसाइज आपको इनफर्टाइल होने से भी रोकेगी और यही एक्सरसाइज आपके बेसिकली atrophy होने से भी रोकेगी। अब atrophy क्यों होती है उसके पीछे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। atrophy होने का रीज़न जो है वो बेसिकली है कि टूवर्ड्स टेस्टिस हमारा जो डीऑक्सीडाइज्ड ब्लड है वो ज़्यादा बन रहा है, जिसकी वजह से टेस्टिस अपनी क्षमता से न्यूट्रिशन नहीं ले पा रहे, उसकी रीज़न की वजह से। मतलब मान लो सपोज करो जो बुरे बच्चे हैं अगर वो बढ़ जाएंगे क्लास में तो ब्रिलियंट बच्चे दब जाएंगे, है ना। सेम वही चीज़ हो रही है आपके varicocele में कि अगर आपके टेस्टिस में क्लास में अगर मैं ब्रिलियंट बच्चे ज़्यादा भरूंगा तो वो अपनी क्षमता से अच्छा काम करेगी, अगर मैं वहाँ पर शैतान बच्चे ज़्यादा भरूंगा तो वो अपने परफॉर्मेंस में वीक पड़ेंगे, सब के सब ब्रिलियंट भी वीक पड़ेंगे। तो सेम यही स्ट्रेटेजी हो गई आपकी टेस्टिस के टूवर्ड्स, जब atrophy होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब सारे के सारे शैतान बच्चे हो जाएंगे तो क्लास क्या होगी, हो ही नहीं पाएगी ना। वैसे ही सेम समझ लो कि अगर सारे के सारे शैतान हो गए तो टेस्टीज या क्लास वो ढंग से परफॉर्म नहीं कर पाएगी, जिसकी वजह से वो सिकुड़ने लग जाएगी या उसमें से फेल बच्चे होने लग जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। जब एग्ज़ाम आएंगे तो फेल होंगे ज़्यादा बच्चे, तो क्लास की स्ट्रेंथ क्या होगी, कम होगी। सेम वही चीज़ हो जाती है आपके टेस्टीज़ के पास, धीरे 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 करते करते उसको अपने आपको सिकुड़ना पड़ता है, जिसकी वजह से वो न्यूट्रिशंस की वजह से, लैक ऑफ न्यूट्रिशन होने की वजह से वो अपनी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा होता। अब जो परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा होता, लैक ऑफ न्यूट्रिशन अलग मिल रहा होता है, तो वो अपने आप को सिकुड़ना चालू कर देता है। क्योंकि हमारी बॉडी यही कहती है जब काम ज़्यादा नहीं है तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो वहाँ पर क्या करते हैं, ज़्यादा मेहनत होती ही नहीं है, जिसकी वजह से वो सिकुड़ने चालू हो जाते हैं। तो यहाँ पर atrophy भी इन्हीं एक्सरसाइज की वजह से रोक सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि hanging atrophy और दूसरा fertility, तीनों आपकी एक्सरसाइज से नॉर्मलाइज हो जाती है। जो मैंने आपको ये एक्सरसाइज बताई है, इसको आपने दिन में तीन से चार बारी कर लो और कम से कम दो बारी तो करो, सुबह रात को सोने से पहले दो बारी तो करो ही, जिसकी वजह से आपके टेस्टिस के टूवर्ड्स ब्लड की फ्लो मेंटेन रहे, जिसकी वजह से कोई प्रॉब्लम अराइज ही ना हो। अब बात करते हैं कि आप इसके साथ साथ देखो, ये तो होगी एक्सरसाइज जो आपकी एट्रोफी वेट्रोफी सबको रोक सकती है, आपके टेस्टिस की हेल्थ अच्छी बना सकती है, सब कुछ कर सकती है। अब करेंगे इसमें कि आपने क्या नहीं करना, क्योंकि क्या होता है कि varicocele होता है, पेशेंट को लगता है कि आ, मैं सपोर्टर क्यों डालूं, आप सपोर्टर डलवा देते हो, सपोर्टर मेरे को दिक्कत देता है। अब सपोर्टर जो है वो बेसिकली आपको सपोर्ट देने के लिए है टेस्टिस को, जिसकी वजह से उसमें और ज़्यादा दिक्कतें ना बढ़े। अगर आप सपोर्टर नहीं पहनोगे तो वो ग्रेड को बढ़ाएगा। आज की डेट में फर्स्ट ग्रेड है, कल वो सेकंड ग्रेड में जाएगा, परसों वो थर्ड ग्रेड में जाएगा, क्योंकि ग्रेडिंग आपकी हैंगिंग की वजह से बढ़ती है। इसीलिए सपोर्टर डालना जरूरी है, जिसकी वजह से आपको हैंगिंग ना ही हो, कभी होनी ही नहीं चाहिए हैंगिंग, तो उससे प्रिवेंट करके रखता है। इससे सपोर्टर पहनना जरूरी है। अगर आपको सपोर्टर नहीं समझ में आता तो लंगोट पहन लो। लंगोट पहनना में भी दिक्कत आ रही है तो एक साइज छोटा अंडीज का डालना स्टार्ट कर दो, जिसकी वजह से लटकन ना बढ़े। और varicocele के पेशेंट मैं आज भी बोलता हूँ कि डब्ल्यू शेप वाले अंडरवियर छोड़ दो, क्योंकि उसमें उनको और दिक्कतें बढ़ जाती है। तो इसीलिए एक साइज छोटा वी शेप साइज का अंडरवियर पहनना स्टार्ट कर सकते हैं, सपोर्टर पहनना स्टार्ट कर सकते हैं। सपोर्टर तो समझ लो कि ज़रूरी है, अगर सपोर्टर बिल्कुल आपको ऐसा लग रहा है कि समझ ही नहीं आ रहा या कोई दिक्कत दे रहा है तो एक साइज छोटा या लंगोट पहन सकते हो। लंगोट भी पहन सकते हो, ऐसा नहीं कि लंगोट नहीं पहन सकते। लंगोट और हमारा जो सपोर्टर है दोनों का काम एक ही है, तो लंगोट और सपोर्टर आप डाल सकते हो। अब बात करते हैं इसको और किस तरीके से रोक सकते हैं। अब समझना कि हमें fertility इशू तो है, ठीक है, और हमें varicocele भी है, तो fertility इशू को सॉर्टेड करने के लिए हम जो इंटेक करेंगे एज इन फूड में, वो बहुत अच्छी चीज़ें करेंगे। जैसे कि आपका हो गया प्रोटीन, जिंक, सेलेनियम, ये तीन चीज़ें मैंडेटरी है हमारे स्पर्म प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, हमारे एब्जॉर्प्शन के लिए। जैसे जिंक हमारी बॉडी में एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छी से परफॉर्म करवा पाता है, मतलब आप कुछ भी खा रहे हो तो उसकी एब्जॉर्प्शन अच्छे से दे पाता है, तो इसलिए जिंक यहाँ पर मैंडेटरी हो जाता है। क्योंकि लोग कहते हैं मैं तो प्रोटीन भी खा रहा हूँ, मैं तो बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें खा रहा हूँ, बट फिर मेरे को fertility इशू क्यों हो रहा है? तो मैं वहाँ पर ये बोलता हूँ कि जिंक लैक होने की वजह से भी आपको ये fertility इश्यूज आ जाते हैं। अगर आपकी बॉडी की एब्जॉर्प्शन कम है तो आपको fertility इश्यूज आ जाते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया, हमने जिंक सप्लीमेंट की हेल्प ली, अपनी बॉडी में इंटेक किया, जिससे जो भी हम इंटेक कर रहे हैं उसकी एब्जॉर्प्शन अच्छे से हो जाए, और एब्जॉर्प्शन होने के बाद वो न्यूट्रिशन हमारी बॉडी पे प्रॉपर तरीके से लग जाए, जिससे हमें fertility इश्यूज भी ना ही हो। सो, मेरे ख्याल से ये सारी वीडियो आपको समझ भी आ गई होगी, क्लियर भी हो गई होगी कि, कि किस तरीके से हमने अपने आप को सही तरीके से varicocele में मेंटेन रखना है और जो हमारे को हेल्प करे। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो पसंद आई हो तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए आप कुछ रिपोर्ट्स देखिए बिफोर आफ्टर जो varicocele की ठीक हुई है।